असलाम अलेकुम विवर्स वेलकम टू माई पब जीवीचन चैनल तो बाई लोग कैसे उमीद करता हूँ आप लोग खेरे असे होंगे तो यार आज इस वाली वीडियो में आप लोगो को टाइटल से पता चल गया होगा कि आज हम कौन से चलेंज को डिसकस करने वाले हैं तो यह चलेंज जो है इसलिए मैं पहले डिसकस करूँगा क्योंके मैंने टाइटल में ही यही नाम दिया हुआ है तो बाकी विवर्स जो जो भी सारे चलेंजिस देखना चाहते हैं तो यह वीडियो लास्ट तक देखिएगा तो उसमें मैं इस चलेंज के बाद सारे चलेंजिस को जो है वीक 3 के सारे चलेंजिस डिसकस करूँगा तो चलिए हम ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और चलिए आरपी पर क्लिक कर लेते हैं और आरपी में क्लिक करने के बाद यहां पे आप लोगों ने आना है मिशन्स पे और जैसे आप लोग मिशन्स पे आओगे यहां challenge mission और challenge missions में आप लोगों को week 3 में आना है तो week 3 में आप लोगों को ये challenge मिलने वाले है तो सबसे पहले मैं वूस challenge की बात करूँगा जो के मैंने title में नाम दिया हुआ है kill 10 in emiramar in classic with shotgun तो आप लोगों ने करना क्या है 10 बंदों को मार देना है मिरमार के location में यानि मुरमार के map में आज जाके आप लोगों ने वहाँ पे 10 बंदों को मार देना है और यह मिरमार आपको कहाँ पे मिलेगा classic mood में मिलेगा ठीक है इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है enemy in miramar in classic mood with shotgun और shotgun के साथ आप लोगों ने 10 बंदे मार देना है तो यहाँ पे मैं आप लोगों को simple वो मिरमार दिखा देना चाहता हूँ तो यहाँ पे आप लोगों देख सकते हो मेरा classic select है तो आप लोग भी इस तरह classic select करो और उसके बाद यहाँ पे miramar select करके यहाँ से okay कर दो तो आप लोगों ने वहाँ मेरा मार के location पे जाके यह gun उटा देना है जो के मेरे हाथ में है शाड़ गन उनके उससे आप लोगों ने 10 बंदों को मार देना है तो उसके बाद आप लोगों का यह challenge जो है वो easily complete हो जाएगा उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट आरपी पर तो यहाँ शाड़ पे मेरे से क्लिक हो गया तो मैं आरपी पर जाता हूँ आरपी में यहां missions पर आता हूँ और missions में में challenge missions पर आगया ठीक है तो उसमें सबसे पहले जो मेरा जो मुझे challenge दिया गया है kill 20 enemies with M16A4 तो आप लोगों ने कहरना क्या है 20 बंदों को मार देना है वो भी M16A4 गन के साथ ठीक है कोई भी मेप हो आप लोगों ने just उसमें match के प्ले कर लेना है और उसमें यह गन उटा देना है मैं सिर्फ आप लोगों को दिखा दूँ यह गन जो है आप लोगों ने M16A4 आप लोगों ने उटा देना है और इसके साथ आप लोगों ने 20 बंदों को मार देना है तो आप लोगों का यह challenge easily complete हो जाएगा फिर चलते हैं हम next challenge की तरफ हो और यहाँ पे हम लोगों को week 3 में kill 5 enemy by head shot तो आप लोगों ने 5 बंदों को मार देना है head shot दे के यानी sir पर मार देना है तो उससे आप लोगों को 5 बंदों को मार के आप लोगों का यह challenge easily complete हो जाएगा उसके बाद next mission है kill 3 enemies with a vehicle तो आप लोगों ने vehicle के साथ 3 बंदों को मार देना है और इसके लिए मेरा suggestion यही है कि आप यह trick apply कर लो आप एक दफ़ा बूट को knockout कर लो अपने हाथों से या gun से तो उसके बाद vehicle में बेट के आप लोगों उसके उपर चला दो तो आप लोगों का यह जो है easily आप लोग kill कर सकते हो तो उसके बाद हमारे पास जो चलेंग है get a smoke garnet इन 20 मेचिस तो आप लोगों ने smoke garnet उटा देने है 20 मेचिस में जो के smoke करता है जिससे दूवा निकलता है वो उटा देने हैं उसके लिए आप लोगों ने 20 मेचिस play करने है 20 मेचिस के बाद हर एक मेच में एक एक smoke garnet उटा के आप लोगों का ये चलेंग easily complete हो जाएगा ठीक है तो next missions की तरफ हम चलते हैं हमारे पास next mission है complete 10 मेचिस with friend तो आप लोगों ने 10 मेचिस अपने friend के साथ play कर लो उसके बाद आप लोगों का ये challenge complete हो जाएगा 10 बंदों के साथ किस तरह मेच प्ले कर लो जो बंदे आप लोगों के साथ aid हैं उनको आप request बेजो और उनके साथ आप लोगों 10 मेचिस कर लो तो आप लोगों का ये challenge जो है easily complete हो जाएगा उसके बाद जो है kill 10 enemy निम आई है तो मैंने आप लोगों को पहले भी discuss कर दिया उसके बाद जो next mission है get a flare gun once in a match for five mages तो आप लोगों ने करना है क्या है flare gun उटा दीनी है ठीक है पांच मेचिस में ठीक है पांच मेचिस के लिए आप लोगों को play करने होगे तो आप लोग सोचते होंगे flare gun मिलती है तो आप उससे मांग लो कि please मुझे एक बार दे दो पेन में वापस कर दूँगा चाहे उसमें गूली हो या ना हो तो आप लोगों को दे देगा flare gun और उस को आप वापस कर दो तो आप लोगों का ये जो है करना है 300 मीटर की दूरी पर आप लोगों ने एक बंद को मार देना है इसके लिए मेरा ट्रिक ये है कि आप लोग एक दफा बोट को नाकाउट कर दो तो उसके बाद नाकाउट करने के बाद आप लोग वहाँ से बोट हो या रियल बंद हो आप लोग नाकाउट कर दो नस्दीक से बिस्टल से या किसी और चीसे तो उसके बाद वहाँ से बाग जाओ और 300 मीटर की दूरी पर जाओ चाहे आप गाड़ी में जाओ चाहे आप फूट पे जाओ तो आप लोगों को जब गाड़ी में आप लोग जाओगे तो गाड़ी में आप लोगों ने तेजी से जाना है और वहाँ पे आप लोगों ने जिसी 300 मीटर आप लोगों की कंप्रीट हो वहाँ से गाड़ी से उतर जाना है ठीक है पहले पहले आप लोगों ने कारी से उतर जाना है बिर आप लोगों का यह काउंट हो जाएगा और आप लोगों का इज़े तब तक आप गूट या रियल प्लेयर जो है वो मर जाएगा और उसके बाद आप लोगों का ये चेलेंज怎麼 full rate हो जाएगा तो बहुत easy सा जो challenges है वो आई हुई है तो इसके बाद जो next challenge है आप लोगों ने करना क्या है kill 10 enemies with SKS तो आप लोगों ने करना क्या है SKS gun उटा दिने हैं उसके साथ आप लोगों ने 10 मांदे को मार देना है आप लोगों का ये challenge complete हो जाएगा मैं जल्दी से आप लोगों को SKS gun दिखा दूँ कि SKS gun आप लोगों को कौन सा जो है वो आप लोगों को ये आप लोगों देख सकते हो ये SKS gun है इसके साथ आप लोगों ने 10 बंदों को मार देना है कोई साभी map हो आप लोग easily complete कर सकते हो तो उसके बाद जो हमारे पास next challenge है land on top of building in hathiny तो ये hathiny जो location है उनके साथ जीतने भी building है उनके उसके चत पर आप लोगों ने एक बार उतर जाना है तो आप लोगों का ये challenge complete हो जाएगा चाहां पर आप लोगों को हातीने मिलेगा तो यहां sunhawk classic में आप लोगों ने sunhawk में match play करना है दूसरे नंबर पर जो है उसके बाद आप लोगों को हातीने location पर जो के आप लोगों को screen पर show हो रहा है आप लोगों को वहां पर जाना है और आप लोगों का ये challenge easily complete हो चैनल आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज चैनल को कर दिजिए सब्सक्राइब और आल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके बेल आइकोन को दबाएए ताके next वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोगों को पहले से मिल सके अहां और हां इस वीडियो को एक लाइक जरूर दे देना ह टेंक्स और वाचिंग मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए खुदा आफेर